एपिसोड 3754। वह महिला और हॉरिजॉन्टल ईविल कहती थी कि सुपर जीन के बिना आप किसी भगवान को नहीं मार सकते। यहाँ तक सेक्रेड लीडर को भी सुपर जीन नहीं मिला। पर्पल फाइट ने सुपर जीन कैसे खोजा? वीर का मस्तिष्क तीव्र आश्चर्य से भर गया था। स्क्रॉल में उत्तर खोजने के लिए वीर ने स्क्रॉल को और अधिक खोलने के लिए अपने हाथों में शक्ति जोड़ी। स्क्रॉल खोलना मुश्किल था। यह ऐसा था जैसे इसे चिपकाकर बंद कर दिया गया हो। इसे खोलने में काफी ताकत लगी। जितना उसने उसे खींचा, वह उतना ही कठिन होता गया। वीर के लावा वर्ग की शक्ति के साथ, वह भी लगभग उसे खुला नहीं रख सकता था। और भी शब्द हैं। हॉरिजॉन्टल ईविल, देवताओं को मारना। जब वीर ने नाम देखा, तो वह ठिठक गया। हॉरिजॉन्टल ईविल ब्रेकस की अल्फा था। वीर ने कुछ समय पहले उसे एक पहाड़ी पर पिन किया था। उसे कभी मृत्यु नहीं दी गई थी, इसलिए वह न जीने और न मरने की स्थिति में फंस गया था। हॉरिजॉन्टल ईविल ने वीर से यहाँ तक दिया कि उसके पास भगवान को खत्म करने की ताकत नहीं है। अगर यह सच था, तो खर्रे में ऐसे शब्द क्यों थे जो इसके विपरीत सुझाव देते थे? वीर को अचानक लगा कि यह स्क्रॉल पवित्र किरण की शरारत है। अन्यथा नामों की ऐसी सूची होना व्यर्थ था। क्या वह पर्पल फाइट, हॉरिजॉन्टल ईविल और अन्य को अपराध दे रहा था? हालांकि वीर को स्क्रॉल की विश्वसनीयता पर संदेह था, लेकिन उन्होंने स्क्रॉल को खोलना जारी रखा। वह देखना चाहता था कि आखिर क्या है। आखिरकार जब उन्होंने इसे किसी स्तर तक खींचा, तो ड्राइंग की शक्ति बहुत मजबूत थी। वह अब स्क्रॉल को खुला नहीं रख पा रहा था। खुला, वीर चिल्लाया। स्काई स्टार वुल्फ का ग्लिफ उसके शरीर पर चमका, जिससे उसे थोड़ी और शक्ति मिली। वह स्क्रॉल को खुला खींचता रहा। वीर की बाहों में नसें चिपकी हुई थीं। उसके हाथों में कई पदार्थ जंजीरें चमक उठी। वह स्क्रॉल को थोड़ा थोड़ा करके खोलने के लिए मजबूर कर रहा था। हॉन यूफेई, भगवान की ईशनिंदा। दोबारा जन्म नहीं लेने के लिए एक बचाव का रास्ता मिल गया।
वीर ने आखिरकार एक अलग शीर्षक के साथ एक अपराध देखा। इससे वह और भी हैरान हो गए। वीर का सिर सवालों से भरा था। हॉन यूफेई, यह एक महिला का नाम होना चाहिए। लेकिन वह कौन है? इसका पवित्र से क्या लेना देना है? उसे भगवान की निंदा करने का अपराध कैसे होता है? यह भगवान को मारने जैसा बुरा नहीं हो सकता। लेकिन पर्पल फाइट के अपराध और अन्य में सिर्फ हत्या क्यों शामिल है, और इस महिला को पुनर्जन्म न लेने के लिए एक बचाव का रास्ता मारा गया था। वेदना। वीर की शक्ति अब स्क्रॉल की ताकत के सामने टिकने में सक्षम नहीं थी। स्क्रॉल की दो छड़ें अपनी मूल स्थिति में वापस आ गईं, कागज को फिर से घुमाते हुए कि यह कैसा था। फिर स्क्रॉल ने उड़ने की कोशिश की। वीर ने स्क्रॉल को पकड़ लिया और उसे इतना दबा दिया कि उसे डेस्टिनीज टावर में चिपका दिया। यहाँ क्या हो रहा है? इतने सारे लोग पहले एक भगवान को मारने में कामयाब क्यों हुए हैं? वीर बहुत संदिग्ध था, लेकिन उसके पास पर्याप्त जानकारी नहीं थी। वह अभी तक उचित निर्णय नहीं ले सका। ऐसा लग रहा है कि मुझे तब तक इंतजार करना पड़ेगा जब तक मेरी ताकत मजबूत नहीं हो जाती। उस समय, मैं पूरी तरह से स्क्रॉल खोल सकता हूँ और स्क्रॉल में नामों का अर्थ जान सकता हूँ। वीर ने स्क्रॉल के मुद्दे को एक तरफ रख दिया। वह अब एक वयस्क था। हालांकि कोई भी यह नहीं बता सकता था कि वह वीर है, लेकिन अब उसके लिए एक्सट्रीम किंग के साथ रहना उचित नहीं था। इसलिए वीर ने अभयारण्यों को वापस टेलीपोर्ट किया। रहेजा लिंगर सीख रही थी कि बगीचे में कैसे चित्रकारी की जाती है जब उसने वीर को अचानक प्रकट होते देखा। उसने अपना सिर बगल में झुका लिया, उसकी ओर देखा और पूछा, क्या तुम चोर हो? अगर मैं चोर होता, तो तुम मेरा क्या करते? वीर मुस्कुराया और रहेजा लिंगर की तरफ देखा। वह उसे प्रैंक करना चाहता था। रहेजा लिंगर ने पलक झपकते ही कहा, मिस्टर हैंडसम चोर, तुम बहुत हॉट लग रही हो। अगर तुम अभी चली जाओगी, तो मैं दिखावा करूंगी कि उसने तुम्हें कभी नहीं देखा। वीर का सिर काले बादलों से भरा हुआ था। लिंगर बहुत छोटी है, और वह पहले से ही दिखावे से ग्रस्त है। मुझे उसे सिखाना चाहिए कि अच्छे दिखने वाले पुरुष भरोसेमंद नहीं होते।
लिंगर, क्या आप पिताजी को नहीं पहचानते? वीर ने पूछा। वह उदास लग रहा था। पापा, रहेजा लिंग र ने वीर को उलझन से देखा। थोड़ी देर बाद उसने अपना सिर झुका लिया और खुशी से वीर के हाथों में थपकी दी। उसने पूछा, पिताजी, आप कब से इतने हैंडसम हो गए? वीर कुछ और कहना चाहता था, लेकिन उसने रूही को आते हुए सुना। उसने कुछ देर वीर को देखा। उसने आश्चर्य से कहा, वीर, तुम अब बेहतर क्यों दिखती हो? वीर ने समझाया कि उसके साथ क्या हुआ था। रूही और लिंग एर वीर के बगल में थे। उनकी प्रत्येक भुजा में एक था। वे उसके बगल में थे जो उसे समझा रहे थे कि क्या हुआ था। वीर ने तुरंत देखा कि घर में उसकी प्रतिष्ठा बहुत बढ़ गई थी। इससे पहले जब वह घर पहुंचते थे तो सामान्य खाना ही खाते थे। अब रूही ने कुछ और अच्छे व्यंजन बनाए। लिंग र वीर के गले लगने के लिए इधर उधर घूमता रहा। वह नहीं रुकी। वह डैडी को पुकारती रही और किस करने के लिए कहती रही। यह माँ और बेटी। वीर ने देखा कि अपने परिवार में अपनी प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए शक्ति और ऐसे ही बेकार थे। अच्छा दिखना सबसे प्रभावी हथियार था। मेरा असली चेहरा उतना बुरा नहीं था। वीर उदास महसूस कर रहा था। उनका चेहरा कोई सुपर हैंडसम नहीं था, लेकिन उनके शरीर का आकार और उपस्थिति हमेशा बनी रहती थी। वह एक सुपरमॉडल से बदतर कोई नहीं हो सकता था। हालांकि उनका इलाज भयानक था। अगली सुबह एक दिन आराम करने के बाद रूही के चिल्लाने से वीर की नींद खुल गई। यह क्या है? सुबह बहुत जल्दी है। वीर उठ बैठा और पाया कि कुछ गड़बड़ है। उसने करीब से देखा। उसका शरीर फिर से एक बच्चे के शरीर में बदल गया था। यहाँ तक वीर भी हैरान रह गया। क्या हुआ? मैं फिर से ऐसा क्यों दिख रहा हूँ? मैंने सोचा कि लावा क्लास में पहुंचने के बाद मैं सामान्य हो जाऊंगा।